आपका अटेंडेंस आपको क्वेश्चन क्लियर होंगे। आप सबको यहाँ पे मॉक टेस्ट के अलावा और भी क्या क्या चीज़ें होती है आप सबको
जी सर सेकंड क्लास मैंने करी है सारे एग्ज़ाम।
गुड मॉर्निंग। ओके, ये स्टैटिक जीके का ही पोर्शन है जिसमें हम इंडियन डेमोक्रेसी को थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, क्योंकि बेसिक क्वेश्चन यहाँ से बनता है जो कि आपके जनरल अवेयरनेस के लिए जो है जरूरी है। आपको पता होना चाहिए कि इंडिया में जो है डेमोक्रेसी कैसे वर्क करता है, और इससे रिलेटेड जो है बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं आपके इंडियन जीके वाले सेक्शन में भी, अवेयरनेस वाले सेक्शन में भी, या फिर आप बोल सकते हो स्टैटिक जीके या फिर करंट अफेयर्स को भी रिलेट करके इसमें पूछ देता है कई सारे क्वेश्चन। तो इसलिए जो है हमको इसके बेसिक चीजों को समझना है, बहुत डिटेल में हमें नहीं पढ़ना है, कॉन्स्टिट्यूशन को हमें एक तरह से बोलना चाहिए स्टडी नहीं करना है, लेकिन हाँ इसके जो बेसिक क्वेश्चन बनेंगे उसको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमें समझने की कोशिश करना है, राइट। <clears throat> चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको समझना है कुछ फैक्ट्स है जिसके बारे में हमें बात करनी है, और यहाँ से जो है क्वेश्चन कई चीजें पूछता है, बेसिक चीज है लेकिन यहाँ से भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। सबसे पहले यहाँ पर आपको देखोगे कि कुछ फैक्ट्स लिखा हुआ है, तो ये फैक्ट्स किससे रिलेटेड है? इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड है, भारत के जो संविधान है उससे संबंधित है। तो पहला है यहाँ पर दुनिया का सबसे पुराना जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका ना, वो कौन सा है? ब्रिटेन का कॉन्स्टिट्यूशन है जो 1628 में जो है ये बना था, ठीक है। ये ब्रिटेन का कॉन्स्टिट्यूशन है जो दुनिया का सबसे जो है पुराना कॉन्स्टिट्यूशन माना जाता है, ठीक है। अगर लेटेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो दुनिया का सबसे नया जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया है जिस देश के द्वारा वो है नेपाल का, जो कि अभी अभी 2015 में ये बनकर के तैयार हुआ है। तो सबसे पुराना जो है कौन सा है, ओल्डेस्ट कौन सा है? ब्रिटेन का है। और सबसे नया कॉन्स्टिट्यूशन संविधान किसका है? नेपाल का है। अगर हम बात करें इसमें कुछ और फैक्ट, जैसे वर्ल्ड्स फर्स्ट अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन, दुनिया का पहला या सबसे पुराना कॉन्स्टिट्यूशन ब्रिटेन का है, लेकिन ये अलिखित संविधान है, तो इसको माना जाता है दुनिया का सबसे पुराना जो है अलिखित संविधान, अलिखित संविधान है ये। दूसरा है यहाँ पे वर्ल्ड्स फर्स्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, तो अगर हम लिखित संविधान की बात करें तो दुनिया का सबसे पुराना लिखित संविधान है अमेरिका का, सत्रह सौ नवासी में जो है इसको लिखा गया था। तो ब्रिटेन का संविधान अलिखित है, उसको लिखा नहीं गया है, और एक तरह से बोल सकते हो कि वो अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन है। अगर हम बात करें जापान के कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो ये फर्स्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है एशिया का। अगर हम एशिया कॉन्टिनेंट की बात करें तो इस महाद्वीप में जापान है जो कि 1860 में अपना पहला रिटन जो है कॉन्स्टिट्यूशन बनाया इस पूरे कॉन्टिनेंट का, एशिया कॉन्टिनेंट का। अगर हम भारत की बात करें तो वर्ल्ड्स लार्जेस्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन भारत का ही संविधान है, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा जो है लिखित संविधान है।
सबसे पुराना लिखित संविधान अमेरिका का और सबसे बड़ा लिखित संविधान जो है भारत का संविधान है। और यहीं पे जो अगर हम इसी लिखित संविधान को बात करें तो वर्ल्ड से शॉर्टेस्ट रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन अमेरिका का है, सबसे छोटा अमेरिका का है। हालाँकि सबसे पुराना भी है लिखित संविधान में और सबसे छोटा भी है। अगर हम बात करें फादर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान का जनक किसको कहा जाता है, तो अरस्तु को माना जाता है संविधान का जनक। ठीक है, एक यूनानी बहुत बड़े जो है फिलोसोफर हैं अरस्तु, तो अरस्तु जो है फादर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन माना जाता है। अगर हम फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहें तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो है भारत के जो है संविधान के जनक माने जाते हैं। Father of constitution of India कौन है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। ओवरऑल आपसे पूछे father of constitution in the world बोले तो अरस्तु जो है भारत के दुनिया के जो है संविधान के जनक माने जाते हैं। चलो अब अगर हम बात करें भारतीय संविधान के क्या-क्या बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है, तो भारतीय संविधान में जो है अभी वर्तमान में कितने भाग हैं, तो टोटल जो इसके ओरिजिनल जो कॉन्स्टिट्यूशन शुरू में बना था, वास्तविक जो संविधान शुरू में या मूल संविधान जिसको हम बोलते हैं, तो मूल संविधान में और वर्तमान संविधान में भाग कितने थे? देखो तीन पार्ट में बटा हुआ है, तीन चीजों में बटा हुआ है। पहला है पार्ट बोला जाता है इसको, उसके अंदर में आता है अनुसूची बहुत सारे हैं और अनुसूचियों के अंदर में बहुत सारे आर्टिकल्स हैं जिसको हम अनुच्छेद कहते हैं, है ना। तो ये तीन सेक्शन हैं, इन तीनों सेक्शन के रिलेटेड आपको याद रखना है। ओरिजिनल संविधान में 22 भाग थे, 8 अनुसूची था और तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे, है ना। अब वर्तमान में जो है यहाँ पर जो टोटल भाग है या पार्ट है वो कितना हो गया है, 25 हो गया है, ठीक है। अब ये थोड़ा सा ट्रिकी चीज है, एक्चुअल में भाग तो 22 ही है, लेकिन ये क्या होता है ना काउंटिंग में, जैसे क्या हो गया, भाग एक के अंदर में अगर भाग एक का डाल दिया जाए तो है तो भाग एक ही, लेकिन वो काउंट करोगे तो क्या हो जाएगा, एक को इसको काउंट करोगे एक को और दूसरा काउंट करोगे एक का को, तो ये गिनती में बढ़ जाता है। तो कहने का मतलब ये है कि ये गिनती में आज के डेट में वर्तमान में कितने भाग हो गए हैं, 25 भाग हो गए हैं। तो कई लोग को लगता है कि भाग 25 हो गया है, लेकिन एक्चुअल में क्या है, काउंटिंग में गिनती करोगे तो 25 है, लेकिन एक्चुअल में भाग तो अभी भी 22 का 22 ही है। लेकिन ये समझने वाली बात है कि अब वर्तमान में जब काउंट करोगे तो 25 भाग बनता है भारतीय संविधान का।
सिमिलरली अगर हम अनुसूची की बात करें तो इन अनुसूची एक्चुअल में इंक्रीज हुआ है, मतलब आठ से नौ, नौ से दस, दस से ग्यारह और ग्यारह से बारह नए अनुसूची इसमें जोड़े गए हैं। ये आठ का आठ का ऐसा नहीं जोड़ा गया है, बल्कि सीधा सीधा नौ दस ग्यारह बारह करके जोड़ दिया गया है। तो अभी अनुसूची की संख्या कितनी है? बारह अनुसूची है भारतीय संविधान में। टोटल अनुच्छेद की बात करें तो अभी भी वर्तमान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं, लेकिन तीन सौ पंचानवे के बाद में तीन सौ छियानवे नहीं हुआ है। एक्चुअल में क्या हुआ है, अंदर में ही सारे जो है काउंटिंग में गिनती करोगे तो लगभग चार सौ सत्तर के आसपास जो है अभी अनुच्छेद हो चुके हैं, मतलब कि ये बढ़ करके तो गिनती में है, मतलब कि अंदर में जैसे दो सौ अंठानवे है मान लो, तो दो सौ निन्यानवे नहीं हुआ, वो तो दो सौ निन्यानवे पहले से था, दो सौ अंठानवे का खा करके इधर और जोड़ दिया गया है। तो इसी तरीके से अगर आप काउंट करोगे तो ये जो है टोटल चार सौ सत्तर अभी अनुच्छेद हो जाते हैं। तो ये सब जो है वर्तमान स्थिति की बात है, तो ये चीज याद रखना है, कई बार पूछ देता है। लेकिन ज्यादातर ये क्वेश्चन पूछता है कि मूल अनु, मूल अनुसं-, सॉरी, मूल संविधान में कितने भाग थे, कितने अनुसूची थे और कितने अनुच्छेद थे। ठीक है, समझ में आ गया कितने भाग थे? बाईस थे, आठ अनुसूची, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद। वर्तमान में कितने? पच्चीस भाग, बारह अनुसूची, चार सौ सत्तर अनुच्छेद है। किस टाइप का पूछेगा आपसे? सिर्फ यही पूछेगा यार कि बताइए मूल संविधान में कितने अनुसूची थे, आ, मूल संविधान में कितने भाग थे, मूल संविधान में कितने अनुच्छेद थे, ऐसे करके पूछेगा। चलो अनुसूची की मैं बात कर रहा था। पहले हमारे मूल संविधान में आठ अनुसूचियां थी। कितने अनुसूची थे? आठ अनुसूची थे। अब वर्तमान में जो है बारह अनुसूची हो गया है। तो थोड़ा सा आपको समझना है कि ये पहली बार कब ऐसा हुआ कि नया अनुसूची जो है जोड़ा गया। तो कई बार ये एग्जाम में पूछ देता है कि बताइए नौवां अनुसूची को भारतीय संविधान में कब इंट्रोड्यूस किया गया, कब उसको जो है सूचित किया गया या कब उसमें शामिल किया गया। तो उन्नीस सौ इक्यावन में जो है पहली बार भारत के संविधान में एक नया अनुसूची, नौवीं अनुसूची जोड़ी गई। ये अनुसूची क्या था? भूमि सुधार कानून लाया गया था। इसमें बहुत सारे लैंड एक्विजिशन से जो है आ, कानून को इसमें जोड़ा गया था। तो इसको बोला जाता है भूमि चकबंदी बोला जाता है या भूमि सुधार, आसान भाषा में समझो। आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि भारतीय संविधान में भूमि भूमि सुधार संबंधी कानून को कब किस अनुसूची में शामिल किया गया? तो उन्नीस सौ इक्यावन में शामिल किया गया और नौवीं अनुसूची में शामिल किया गया था। ठीक है, अब एक चीज और याद रखना है, यहाँ से एक क्वेश्चन और बनता है, आपसे पूछ सकता है कि भारतीय संविधान में पहली बार संविधान संशोधन कब किया गया? तो ये पहला संविधान संशोधन था। भारतीय संविधान में पहली बार संशोधन, संशोधन का मतलब है एडिट करना उसको, ठीक है। तो ये पहला एडिशन, एडिशन जो है इसी में शुरू हुआ था, मतलब कि अमेंडमेंट जो है यहीं से स्टार्ट हुआ था, संशोधन जिसको बोलते हैं।
तो ये पहला संशोधन था, उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ। नौवीं अनुसूची इस संशोधन के तहत जोड़ा गया। वो नौवीं अनुसूची क्या है? भूमि सुधार से रिलेटेड है। दसवीं अनुसूची जोड़ी गई, ये जो है आपका बावनवा नंबर का संशोधन था और ये हुआ था 1985 में। तब बावनवा नंबर के संशोधन में दसवां अनुसूची जोड़ा गया और ये रिलेटेड था दल बदल कानून, मतलब कि एक पार्टी को छोड़कर दूसरे पार्टी में जाने की जो भी प्रक्रिया है उससे रिलेटेड कुछ कानूनी जो है अमेंडमेंट यहाँ पे किए गए, कुछ सुधार लाए गए थे, ठीक है, कि एक दल से दूसरे दल में जाना, दूसरे दल से फिर पहले दल में आना, इस तरह के लेकर के चीजों को लेकर के एक कानून बनाया गया। तो ये जो है बावनवां संविधान संशोधन में हुआ उन्नीस सौ पचासी में। ग्यारहवां और बारहवां को बहुत जरूरी है आपको याद रखना, ये बार-बार आपसे पूछ सकता है। उन्नीस सौ बयानबे में दो जो है नए अनुसूची शामिल किए गए, एक था तिहत्तरवां संविधान संशोधन, दूसरे को बोला जाता है चौहत्तरवां संविधान संशोधन। तिहत्तरवां संविधान संशोधन के अंदर पंचायती राज जोड़ा गया और यहाँ पर जो है नगरीय निकाय के जो चुनाव वगैरह है इसके बारे में लाया गया, अर्बन बॉडीज को इंट्रोड्यूस किया गया। जो आज के डेट में आप नगर पालिका, नगर निगम, नगर पंचायत ये सब सुनते हो ना, ये सब चौहत्तरवां संविधान संशोधन में उन्नीस सौ बयानबे को जो है इंट्रोड्यूस किया गया। तो अगर आपसे पूछे कि भारत में पंचायती राज किस संविधान संशोधन के अंतर्गत लाया गया था, तो याद रखना है तिहत्तरवां संविधान संशोधन। कौन सी अनुसूची में शामिल है पूछे तो ये अनुसूची है ग्यारहवां, ठीक है, ये सब अनुसूची की बात हो रही है ना, शेड्यूल जिसको हम बोलते हैं। तो ये सारे अनुसूची आपको याद रखना है और खास तौर पे ग्यारहवां अनुसूची, बारहवां अनुसूची। आपसे पूछ सकता है कि नगरीय निकाय भारतीय संविधान के कौन से अनुसूची में शामिल किया गया है, तो बारहवां अनुसूची में शामिल किया गया है। और देखो ये कोई ऐसा चीज नहीं है जिसको बहुत डीप जाना है, ये हर एक भारतीय को इतना तो पता होना ही चाहिए कि कौन से अनुसूची में क्या शामिल है, इतना नॉलेज आपको कॉन्स्टिट्यूशन का होना चाहिए। तो मैं आप लोग को उतना ही बता रहा हूं जितना एक जनरल अवेयर अवेयर्ड इंसान को पता होना चाहिए अपने देश के कानून के बारे में, अपने देश के संविधान के बारे में, ठीक है। चलो आगे हम बढ़ते हैं। देखो बाकी चीजें यहाँ पे लिस्ट आउट मैंने कर दिया है, आप चाहो तो इसको देख लेना, लेकिन हमारे एग्जाम के लिए इतना जरूरी नहीं है, इतना डीप हमें जाना ही नहीं है, इसलिए मैं बाकी चीजों को स्किप कर रहा हूँ। आप चाहो तो इसको एक बार पढ़ लेना और अगर कुछ समझने की कोशिश करना है और नहीं समझ में आया तो मुझसे पूछ भी लेना। हाँ, इसमें एक चीज मैं आप लोग को बता देता हूँ, कई बारी जो है आपसे पूछ देता है इसके बारे में कि आ, जो आ, जिसको हम बोलते हैं एसटी एससी कानून जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। तो एसटी एससी के बारे में जो अनुसूची पांचवा पांचवा है, तो पांचवी अनुसूची में एसटी एससी के कानून के बारे में बात की गई है, ठीक है। इनके प्रशासन के बारे में कुल मिलाकर के, मतलब कि भारत में बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जहां पे अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लोग रहते हैं, ट्राइब्स लोग रहते हैं, तो वहां का एडमिनिस्ट्रेशन कैसे लागू होगा, कैसे वहां पे काम करेगा, प्रशासन कैसे काम करेगा, इससे रिलेटेड जो भी कानून है, जो भी नियम वगैरह है, वो अनुसूची पांच में जो है लाया गया है या अनुसूची पांच में डिस्क्राइब्ड किया गया है। तो कई बार एग्जाम वगैरह में पूछ देता है कि एस टी एस सी से रिलेटेड प्रशासन कौन से अनुसूची में शामिल है, तो ये है आपका पांचवी अनुसूची। इसी के रिगार्डिंग एक और चीज है अनुसूची छह। तो अनुसूची छह में जो है या शेड्यूल छह में क्या बातें की गई है, जो हमारा नॉर्थ इंडियन के जितने भी नॉर्थ इंडिया के जो स्टेट्स हैं, जैसे असम हो गया, इसमें मेघालय हो गया, त्रिपुरा हो गया, मिजोरम हो गया, इनके बारे में जो है अनुसूची छह में बताया गया है। मतलब कि जो असम, त्रिपुरा, मिजोरम और मेघालय का एडमिनिस्ट्रेशन है और यहाँ के जो एस टी एस सी हैं, क्योंकि ये भी रिलेटेड यही है, तो पांचवी और छठवीं अनुसूची बेसिकली एस टी एस सी से ही रिलेटेड है, लेकिन यहाँ पर ओवरऑल बाकी स्टेट के बारे में बात की गई है और यहाँ पर एस टी एस सी के प्रशासन सिर्फ और सिर्फ जो है असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के जो एस टी एस सी हैं उनके प्रशासन के बारे में यहाँ पे बात किया गया है। तो ये शेड्यूल पांच और छह को खास तौर पे याद रखना है। शेड्यूल ग्यारह और शेड्यूल बारह के बारे में बता दिया, पंचायती राज और नगरीय निकाय है, है ना। तो चलो ये जैसा कि शेड्यूल नाइन के बारे में अभी मैंने बताया, लैंड रिफॉर्म है, यहाँ पर जो है दल बदल है, दसवां दल बदल, ये याद रख सकते हो आप, दस दल बदल ऐसा करके आप याद रख सकते हो, दस दल बदल, अनुसूची दस दल बदल से रिलेटेड है। ग्यारहवीं और बारहवीं को आपको याद रखना ही है, एक पंचायती राज से है और एक अर्बन बॉडीज से रिलेटेड है, नगरीय निकाय से है। चलो भारतीय संविधान जब लिखा गया था तो यहाँ पर जो है इंट्रोड्यूस किया गया था संविधान सभा को। तो ये जो संविधान सभा है इसके बारे में कुछ क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। संविधान सभा क्या है? वो सभा जिसने संविधान को बनाया है, है ना। संविधान को बनाने के लिए एक गठन किया गया सभा का, उस सभा को बोला जाता है संविधान सभा, जिसको हम कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बोलते हैं, है ना। पहली बार जो संविधान सभा की बैठक हुई, ये क्वेश्चन पता नहीं कितने एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इसको ध्यान रखना है। पहली जो मीटिंग हुई, पहला जो सेशन हुआ या पहला सिटिंग जिसको बोलते हैं या पहला बैठक आप बोल सकते हो, ये जो पहला बैठक है ये 9 दिसंबर 1946 को हुआ था और इसके जो अध्यक्ष थे उनका नाम था सच्चिदानंद सिन्हा, ठीक है। सच्चिदानंद सिन्हा जो है इसके पहले अध्यक्ष बने, लेकिन ये परमानेंट अध्यक्ष नहीं थे।
परमानेंट अध्यक्ष जो है बनाए गए सेकंड सिटिंग में, सेकंड बैठक जब हुआ था तो 11 दिसंबर 1946 को हुआ और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो हमारे भारत के पहले राष्ट्रपति बने, वो यहाँ के मतलब इस संविधान सभा के पहले पूर्णकालिक या फिर जो बोलना चाहिए कि पूर्णकालिक बोल सकते हो अध्यक्ष, ठीक है, वो चुने गए थे ये। तो पहले अध्यक्ष बोलेगा तो अध्यक्ष है सच्चिदानंद सिन्हा और पूर्णकालिक अध्यक्ष बोलेंगे तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। इसके टोटल 12 बैठकें हुई थी। आपसे पूछ सकता है भारतीय संविधान को बनाने में टोटल कितने बैठकों का आयोजन किया गया था, तो टोटल 12 बैठकें हुई थी। 12 सेशन, 12 अधिवेशन, 12 सिटिंग, 12 मीटिंग, इस तरह से कुछ भी आपको शब्द समझ में आए वो ध्यान रखना है। 12 बैठकें हुई थी। जो आखिरी बैठक हुआ था वो हुआ था 24 जनवरी 1950 को, और आपको पता है कि 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान जो है लागू हो गया था। तो 24 जनवरी 1950 को जो है आखिरी बैठक हुआ था। तो पहला बैठक कब हुआ? 9 दिसंबर 1946। आखिरी बैठक कब? 24 जनवरी 1950, है ना। इस बीच में लगभग लगभग दो साल और जो है 11 महीने और 18 दिन का टाइम लगा था इस कॉन्स्टिट्यूशन को जो है बनाने में, ठीक है। अब आपको समझना है कि दो साल 11 महीने 18 दिन का मतलब क्या है। एक्चुअल में जो है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट कर लिया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही, है ना। इस चीज को संभाल याद रखना है आपको। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही जो है इस दिन को जो है कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट कर लिया गया था। लेकिन लागू कब किया गया? अब अडॉप्ट करना और लागू करना दोनों में फर्क है। अडॉप्ट करने का मतलब यह है कि इसको स्वीकृत कर लिया गया था, इसको अंगीकृत कर लिया गया था, मतलब कि मान लिया गया था यही हमारा अंतिम संविधान है। लेकिन पूरे देश में इसको लागू किया गया 26 जनवरी 1950 को। हालांकि इसके पीछे भी एक बहुत बड़ा हिस्ट्री है। 26 जनवरी को 1930 के टाइम में जवाहरलाल नेहरू ने भारत का स्वतंत्रता दिवस घोषित कर दिया था। वो ये डिक्लेयर कर दिए थे अंग्रेजों के सामने कि आज से भारत देश आजाद है करके। ये 26 जनवरी 1930 की बात है, है ना। तो उस टाइम में जो है इसका एक राष्ट्रीय महत्व है 26 जनवरी के दिन का, इसीलिए इस दिन को चूज किया गया था अपने संविधान को लागू करने के लिए। इसीलिए वेट किया गया 26 नवंबर से 26 जनवरी तक, अदरवाइज हमारा कॉन्स्टिट्यूशन अंगीकृत कर लिया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। इसी दिन को जो है संविधान दिवस के रूप में जो है मनाया जाता है। संविधान दिवस हर साल जो है कॉन्स्टिट्यूशन डे मनाया जाता है उन्नीस छब्बीस नवंबर के दिन हर साल, ठीक है। आपसे पूछेगा यहाँ पे कि भारत में संविधान दिवस किस दिवस को मनाया जाता है, तो 26 नवंबर को हर साल मनाया जाता है, जिस दिन कॉन्स्टिट्यूशन को अंगीकृत किया गया। समझ में आ गया? चलो आगे हम बढ़ते हैं। कितना दिन लगा था ये भी ध्यान रखना है, दो साल ग्यारह महीने अट्ठारह दिन।
चलो, कुछ चीजें यहाँ पे जो है कॉन्स्टिट्यूशन के सोर्स से रिलेटेड आपसे पूछ सकता है कि भारत के संविधान में किस चीज को कहाँ से लिया गया है या कहाँ से इंस्पायर है, कौन से देश के संविधान से इंस्पायर है। तो बहुत सारे चीजें को जो है अडॉप्ट किया गया था दूसरे देश के संविधान से, जिसमें से कुछ चीजें आपको ध्यान रखना है। जैसा कि आपसे बोल सकता है, आ, मैं हर एक चीज यहाँ पे नहीं बताऊँगा और हर चीज को आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन कुछ चीजें आपको याद रखना है। जैसा कि इसका जो मूल स्रोत है, ओरिजिनल जो सोर्स है हमारे संविधान का, वो स्रोत कहलाता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। ठीक है, भारतीय शासन अधिनियम 1935। तो पहली बात यह हो गई आपसे पूछे कि संविधान का मूल स्रोत क्या है, तो भारतीय शासन अधिनियम 1935 जो है इसका मूल स्रोत है, यहीं से ज्यादातर चीजें जो है उठाई गई थी। दूसरा ये है कि ब्रिटेन से क्या-क्या चीजें ली गई थी, तो बहुत सारे चीजें यहाँ से ब्रिटेन से लिया गया था, लेकिन एक चीज याद रखना है आपको, एकल नागरिकता वाला। भारत में किस टाइप का नागरिकता चलता है, तो यहाँ का सिटीजनशिप है सिंगल सिटीजनशिप। आप एक देश में एक ही नागरिकता ले सकते हो या एक ही देश की आपकी नागरिकता होगी। तो भारत का जब तक आपके पास नागरिकता है, आप किसी दूसरे देश की नागरिकता नहीं ले सकते। तो ये जो एकल नागरिकता है ये ब्रिटेन से लिया गया था, इस चीज को आपको खास तौर पे ध्यान रखना है। चलो, दूसरा जो है अमेरिका का जो सबसे खास चीज आपको याद रखना है वो यहाँ का मूल अधिकार है, जो मैं कल बता रहा था मूल अधिकार के बारे में या मौलिक अधिकार, ये कहाँ से लिया गया है? अमेरिका के संविधान से जो है ये प्रेरित माना जाता है। ठीक है, इसके अलावा जो है ऑस्ट्रेलिया से बहुत सारी चीजें ली गई थी। तो आज के डेट में जो हमारे यहाँ का प्रस्तावना है, भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है वो कहाँ से इंस्पायर है? वो है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। ठीक है, तो ये तीन चीजें हो गई, एकल नागरिकता आया ब्रिटेन से, मूल अधिकार अमेरिका से और ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है प्रस्तावना। इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें हैं, जैसे कि अगर हम बात करें आयरलैंड से, तो आयरलैंड से जो हमारे यहाँ का नीति निर्देशक तत्व जो माना जाता है वो आयरलैंड से लिया गया है, और ये क्वेश्चन भी बार-बार पूछा जाता है, नीति निर्देशक तत्व।
ठीक है, तो पॉलिसी अब जो डायरेक्टिव एलिमेंट्स हैं ये सब जो है निर्देश, नीति निर्देशक तत्व तो आयरलैंड से आया है, आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। इसके अलावा आप बोल सकते हो जो आज के डेट में जिसको मैं बार बार बोल रहा हूँ संविधान में संशोधन किया गया, तो ये जो संविधान में संशोधन है ये कहाँ से लिया गया, तो ये साउथ अफ्रीका से लिया गया है। तो जैसा कि हम संविधान में संशोधित करके नौवीं अनुसूची, ग्यारहवीं अनुसूची, बारहवीं अनुसूची इस तरह से डाले हैं ना, ये कैसा है, ये क्या चीज है, ये संवैधानिक संशोधन है। तो ये जो संवैधानिक संशोधन है ये संविधान में साउथ अफ्रीका के संविधान से लिया गया है। चलो, इसके अलावा जो है मूल कर्तव्य की अगर हम बात करें तो जैसा कि हमारे यहाँ अमेरिका से लिया गया है मूल अधिकार, तो रसिया के संविधान से लिया गया है मूल कर्तव्य या मौलिक कर्तव्य जिसको बोलते हैं, तो ये लिया गया है रूस के संविधान से। ठीक है, अब जो है फ्रांस के संविधान से जो है यहाँ पे इक्वलिटी की बात की गई है, फ्रेटर्निटी की बात की गई है, लिबर्टी की बात की गई है। तो समानता का समानता और फ्रेटर्निटी, लिबर्टी, ये सब चीजें जो है आपके फ्रांस से लिया गया है। तो देखो ये छह चीजें हैं यार जो आपके एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको छह चीजों को याद रखना है कि एकल नागरिकता ब्रिटेन से लिया गया, मूल अधिकार अमेरिका से, प्रस्तावना ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है, नीति निर्देशक तत्व तो आयरलैंड से, संवैधानिक संशोधन जो होता है वो साउथ अफ्रीका से लिया गया है, और मूल कर्तव्य जो है रूस से लिया गया है। इतना जो है आपको बेसिक सोर्स को पता होना चाहिए। चलो आगे हम बढ़ते हैं। ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का प्रियम्बल है जिसको हम प्रस्तावना कहते हैं। इसमें क्या-क्या चीजें शामिल है आप देख सकते हो, और अगर हिंदी में देखना है तो हिंदी में भी मैंने यहाँ पे दे दिया है। इसमें हम भारत के लोग, ये शब्द है, भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, ये सारी चीजें जो है यहाँ पर लिखा गया है, तो आप इसको देख सकते हो एक बार। प्रस्तावना कई बारी जो है इंपॉर्टेंट होता है, हर इंसान को अपने देश के संविधान के प्रस्तावना पता होना चाहिए, ऐसा बोला जाता है। मुझे लगता नहीं है कि हर किसी को पता होगा ये, लेकिन आप देख सकते हो चाहो तो पढ़ करके। कुछ बातें, कुछ स्टेटमेंट, कुछ ओपिनियन दिया गया था संविधान जब बन करके तैयार हुआ तो कुछ अलग-अलग जो है राजनेताओं के द्वारा, और ये एग्जाम में बार-बार पूछता भी है कि किस राजनेता ने क्या कहा था अपने संविधान को लेकर के। तो जैसे कि पंडित जवाहरलाल नेहरू के बारे में जो है बार-बार पूछता है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कौन सा स्टेटमेंट दिया था संविधान को लेकर के। तो याद रखना है, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने प्रस्तावना को इसकी आत्मा कहा है, संविधान की आत्मा।
तो ये पता नहीं हर बहुत सारे एग्जाम में ये पूछा है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान की आत्मा किसको कही है। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान की आत्मा कही थी प्रस्तावना को, जो भारतीय संविधान की प्रस्तावना है, प्रियम्बल है, उसको उसने सोल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कहा था, भारतीय संविधान की प्रस्तावना को उसकी आत्मा कही थी, ठीक है। इसी चीज को लेकर के डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने जो वो दिया था, स्टेटमेंट दिया था, वो उनका थोड़ा सा अलग विचार था। उनके मानना था कि राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, हमारे भारतीय संविधान में उस टाइम में सात जो है मौलिक अधिकार दिए गए थे भारतीय लोगों को, अब छह हो गया है। उस मौलिक अधिकार में एक मौलिक अधिकार है जो आर्टिकल नंबर 32 में है, जिसको बोला जाता है राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज बोला जाता है, संवैधानिक उपचार का अधिकार बोलते हैं इसको। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा जो है संविधान की आत्मा जो है इसी को कहा गया है संवैधानिक उपचार का अधिकार। तो ये दो क्वेश्चन जो है बार बार ये पूछता है कि संविधान की आत्मा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अकॉर्डिंग क्या है और जवाहरलाल नेहरू के अकॉर्डिंग क्या है। तो उन्होंने कहा प्रस्तावना को नेहरू ने, और अंबेडकर ने कहा संवैधानिक उपचार का अधिकार, आर्टिकल नंबर 32 को उसने कहा आत्मा, ठीक है। इसके अलावा के एम मुंशी जो कि इसके जो है संवैधानिक सलाहकार थे उस टाइम में, और इन्होंने जो है एक चीज कहा है, जन्म कुंडली कहा है, ठीक है, जो जो हमारे भारतीय गणतंत्र का जन्म कुंडली कहा है इसको, ठीक है, मतलब कि संविधान को भारतीय लोगों की, ठीक है। तो एक जन्म कुंडली वाली जब भी कोई क्वेश्चन पूछेगा तो के एम मुंशी का नाम आपको याद रखना है, ठीक है। मुंशी को आप जन्म कुंडली, अब देखो जितने भी मुंशी होते थे पहले लोगों के ऑफिसेस वगैरह में, वो क्या काम करते थे, वही खाता बनाते थे, एक तरह से फाइनेंशियल कुंडली तैयार करते थे। तो के एम मुंशी कुंडली को रिलेट करके आप याद रख सकते हो। इसके अलावा जो है सुभाष कश्यप ने एक वो दिया था, इन्होंने जो है फाउंडेशन प्रेमबल को सोलर फाउंडेशन कहा था। ये सब पूछता कम है, आप चाहो तो इसको भी देख सकते हो, लेकिन हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना डिटेल में नहीं पूछेगा, चाहो तो देख सकते हो, वो अलग बात है आपके लिए। कुछ यहाँ पे फैक्ट है, जैसा कि आपसे पूछा जा सकता है कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर कौन थे, तो B N Rao, sorry B N Rao जो है कॉन्स्टिट्यूशनल संवैधानिक सलाहकार थे, मैंने के एम मुंशी बोल दिया था, ठीक है। संवैधानिक सलाहकार जो है कौन थे, भारतीय संविधान को जब बनाया गया था तो एक संवैधानिक सलाहकार की नियुक्ति की गई थी, उनका नाम था बी एन राव, ये संवैधानिक सलाहकार के पद पे थे उस टाइम में। इंग्लिश कैलीग्राफी किसने की थी, देखो संविधान को हाथों से, हैंड रिटन है ना, हमारा जो मूल संविधान है वो हाथों से लिखा गया था, तो इंग्लिश में जो संविधान को लिखा गया था वो किसके द्वारा लिखा गया था, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। तो प्रेम बिहारी नारायण रायजादा, इन्होंने जो है इंग्लिश कैलीग्राफी की थी। कैलीग्राफी का मतलब है हैंड रिटर्न बोल सकते हो आप आसान शब्द में। तो इंग्लिश कैलीग्राफी की थी प्रेम बिहारी नारायण रायजादा ने, और हिंदी में जो लिखा था बसंत कृष्ण वैद्य ने। तो ये दो चीजें आपको पूछा जा सकता है, बेसिक चीज है, जनरल अवेयरनेस का ही चीज है। चलो एक तो और बोला जाता है भारतीय संविधान के बारे में, क्रिटिसिज्म किया जाता है इसको। तो क्रिटिसिज्म क्या है इसमें, बेसिकली जो है बहुत सारे लोग जो है इस पे अलग-अलग तरह से जो है इसकी आ, बोलना चाहिए क्रिटिसाइज करते हैं भारतीय संविधान को। जैसे कि इसको गैर भारतीय संविधान बोल देते हैं कई लोग। अब गैर भारतीय संविधान इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसके बहुत सारे चीजों को जो है अलग-अलग देशों के संविधान से इंस्पायर्ड है, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, गैर भारतीय बोल देते हैं कई बार। तो ये क्रिटिसिज्म है ना, ऐसा है जरूरी नहीं है, क्रिटिसाइज करते हैं बहुत सारे लोग। इसके अलावा इसको कॉम्प्लेक्स बोलते हैं, मतलब बहुत जटिल है, आम आदमी की समझ से परे माना जाता है इसको। तो इसकी जटिलता को लेकर के भी इसको क्रिटिसाइज किया जाता है। इसके अलावा इसकी मौलिकता को लेकर के भी क्रिटिसाइज किया जाता है कि ये मौलिक नहीं है, ये अलग-अलग देशों से इंस्पायर्ड कॉन्स्टिट्यूशन माना जाता है। तो लैक ऑफ ओरिजिनलिटी या मौलिकता की कमी जो है इसके, इसको लेकर के इसको क्रिटिसाइज किया जाता है। इसके अलावा इसको उधार का थैला बोल देते हैं। तो उधार का थैला सिंपल सी बात है, दूसरे देशों से सोर्सेस किया गया है इसलिए इसको उधार का थैला बोलते हैं। इसके अलावा भानुमति का पिटारा बोला जाता है, कई जगह जो है भारतीय संविधान को लेकर के भानुमति का पिटारा जैसे शब्द जो है यूज किए जाते हैं। तो ये कुछ चीजें हैं जो एग्जाम में पूछता है, और खास तौर पे ये उधार का थैला और ये भानुमति का पिटारा, ये दो चीजें तो खास तौर पे याद रखना है आपको। भारतीय संविधान को उधार का थैला कहा जाता है या फिर भारतीय संविधान को भानुमति का पिटारा करके भी क्रिटिसाइज किया जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पे नेशनल सिंबल ऑफ इंडिया को लेकर के कुछ क्वेश्चन बन सकता है, जो कि मैंने पिछले कुछ एमसीक्यूज वगैरह में मैंने इसको डिस्कस भी किया था। हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज है इसको कब जो है अडॉप्ट किया गया था, तो 22 जुलाई 1947 को जो है राष्ट्रीय ध्वज को अडॉप्ट किया गया था, इस दिन अंगीकृत किया गया था। दूसरा है जना गण मना, इसके बारे में भी हम लोगों ने क्वेश्चन किया था। तो ये जो है नेशनल एंथम, राष्ट्रीय गान के रूप में जो है इसको कब अपनाया गया था? 24 जनवरी 1950 को। सिमिलर वंदे मातरम को जो है राष्ट्रीय गीत गीत के रूप में जो है, नेशनल सॉन्ग के रूप में जो है इसको अडॉप्ट किया गया था सेम डे 24 जनवरी 1950 को। 26 जनवरी 1950 को अडॉप्ट किया गया था जो हमारा अशोक पिलर है, अशोक स्तंभ है, इसको जो है गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया ने जो है राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में जो है इसको अंगीकृत किया था। तो राष्ट्रीय चिन्ह को कब अपनाया गया? 26 जनवरी के दिन ही। कौन सा है? अशोक स्तंभ। राष्ट्रीय चिन्ह कौन सा है हमारा? अशोक स्तंभ। इसके अलावा जो है 22 मार्च उन्नीस को जो है भारत में राष्ट्रीय पंचांग इसको अडॉप्ट किया गया। अब राष्ट्रीय पंचांग जो है शक संवत को माना जाता है ना, बहुत सारे लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं, याद रखना है। भारतीय संविधान में जो अब इसको शामिल कर लिया गया है, एक्चुअल में मूल संविधान में तो नहीं था, लेकिन इसको भारतीय संविधान के हिसाब से इसको आ, माना गया है। नेशनल कैलेंडर, राष्ट्रीय पंचांग कौन सा है? तो शक संवत जो है भारत का राष्ट्रीय पंचांग है। इसको 22 मार्च उन्नीस को जो है अडॉप्ट किया गया था एज ए राष्ट्रीय पंचांग। अब आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, अठहत्तर साल जो है ये पीछे है, ग्रेगोरियन जो कैलेंडर होता है उससे लगभग अठहत्तर साल जो है इसको पीछे माना जाता है। आज के डेट में अगर हम पूछें कि 2023 जो है वो हमारे राष्ट्रीय पंचांग के हिसाब से कौन सा साल होगा, तो ये 1945 का साल होगा ये। मतलब अभी हमारे राष्ट्रीय पंचांग में ये कौन सा साल चल रहा है? 1945 का साल चल रहा है, है ना। तो हमारे पास ये दो टाइप के जो क्रिटिसिज्म है वहां पे झेलना पड़ता है। हमारे पास दो ऑप्शन थे, एक तो विक्रम संवत था जो कि संतावन साल जो है ग्रेगोरियन कैलेंडर, जो आज का अंग्रेजी कैलेंडर है ना जनवरी फरवरी, इससे ये संतावन साल पहले था ये, और हमारा जो ये शक संवत है ये अठहत्तर साल जो है बाद में आया है, ठीक है, और ये संतावन साल पहले है, और इसके बीच में है आपका ग्रेगोरियन कैलेंडर जिसको हम अंग्रेजी कैलेंडर बोलते हैं। तो चाहते तो हम विक्रम संवत को जो है अपना सकते थे एज ए राष्ट्रीय पंचांग, लेकिन नहीं अपनाया गया। अपनाया किसको गया? शक संवत को अपनाया गया, जो कि अठहत्तर साल अंग्रेजों के कैलेंडर से पीछे है, है ना। और अगर हम इसको अपनाते तो ये अंग्रेजों के कैलेंडर से जो है आगे हो जाते। तो आज के डेट में हम कौन से ईयर में होते या हैं, एक्चुअल में विक्रम संवत को भी बहुत सारे लोग फॉलो करते हैं। तो विक्रम संवत के हिसाब से अभी भारत का जो साल चल रहा है वो 2080 है, और अंग्रेजों के हिसाब से 2023 है, और हमारा जो राष्ट्रीय पंचांग है उसके हिसाब से हम 1945 में है अभी वर्तमान में, 1945 में।
कुछ आर्टिकल के बारे में मैं बता देता हूँ, जैसा कि मैंने पिछले कुछ एमसीक्यूज में कुछ कुछ आर्टिकल्स के बारे में क्वेश्चन आया था और आगे कुछ एमसीक्यूज करेंगे उसमें भी आएगा, तो इसको ध्यान देना है आपको। देखो आर्टिकल कौन कौन से आर्टिकल को आपको याद रखना है। एक बार और कौन सा बोल रहे हैं यार, ये कैलेंडर को लेकर के बोल रहे हो क्या? देखो कैलेंडर जो है हमारा राष्ट्रीय पंचांग है शक संवत, जो कि 78 एडी में चालू हुआ है, है ना, और ये था 50 बीसी, मतलब ईसा पूर्व में है। और जो हमारा ग्रेगोरियन कैलेंडर है ये 0 एडी से चालू हुआ है, मतलब कि 0 ईस्वी से शुरू हुआ है, है ना। तो इसलिए आपको समझना है कि नेशनल कैलेंडर अपनाते टाइम हमारे पास दो ऑप्शन था, या तो हम विक्रम संवत को अपना सकते थे जो कि ग्रेगोरियन कैलेंडर या जिसको हम आसान भाषा में अंग्रेजी कैलेंडर बोलते हैं, जनवरी फरवरी वाला, उससे हम संतावन साल पहले हो जाते। अगर हम संतावन साल पहले होते तो आज के डेट में हमारा ईयर होता 2080। हमने अपनाया शक संवत को जो कि 78 साल बाद में आया, किसके, ग्रेगोरियन कैलेंडर के। तो वर्तमान में हमारा, हम कौन से सन में हैं, 1945 के सन में है, मतलब 78 साल पीछे हैं हम अंग्रेजों के कैलेंडर से। तो हमने अपनाया क्या है, शक संवत को 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन के रूप में एज ए राष्ट्रीय पंचांग या नेशनल कैलेंडर के रूप में, ठीक है। विक्रम संवत को हमने नहीं अपनाया, लेकिन उसके बावजूद भी लोग जो है विक्रम संवत को भी फॉलो करते हैं। आप जब वो देखोगे, कैलेंडर देखोगे, तो उसमें कहीं ना कहीं विक्रम संवत को भी जो है मेंशन किया रहता है। अब मुझे तो अभी यहाँ पे दिख नहीं रहा है, मेरे नीचे में है घर में, जहाँ पे विक्रम संवत दिखता है वहां पे, और शक संवत भी लिखा रहता है। तो ये तीनों चीजें जो है अलग-अलग ओकेजन में फॉलो किया जाता है। हमारे यहाँ राष्ट्रीय पंचांग में आज के डेट में जो है फॉलो किया जाता है शक संवत को, जो कि आपके चैत्र महीना से शुरू होता है। चैत, बैसाख, जेठ, आषाढ़, सावन, भादो, ये इस तरह के महीने जो है शुरू होता है। और ये जो हमारा ग्रेगोरियन कैलेंडर है जनवरी फरवरी से शुरू होता है। सिमिलर जो है, जो विक्रम संवत है ये बैसाख से शुरू होता है, चैत्र से शुरू नहीं होता, लेकिन शक संवत जो है चैत्र से शुरू होता है। अच्छा, इसमें एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है यार जो खास तौर पे आपको ध्यान रखना है। आ, जैसे कि ग्रेगोरियन कैलेंडर में जनवरी का महीना है, ये हमारे यहाँ का चैत्र का महीना से शुरू होता है और जनरली कई साल 21 या फिर 22 मार्च को ये शुरू होता है। और यही जो है आपका जनवरी है, अगर हम ग्रेगोरियन कैलेंडर से जो है इसको कंपेयर करेंगे तो। तो कई एग्जाम में ये पूछता है कि अंग्रेजी कैलेंडर का जनवरी महीना भारतीय या राष्ट्रीय पंचांग का कौन सा महीना से शुरू होता है, तो ये चैत्र से शुरू होता है, जो कि अंग्रेजी के हिसाब से जनवरी है। और ये एक्चुअल में जो है एक जनवरी है, वही इसमें चैत्र में या तो 21 मार्च होगा या 22 मार्च होगा, वो डिपेंड करता है लीप ईयर के हिसाब से, कई बार 21 कई बार 22 मार्च को, है ना। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना ये फैक्ट को, चैत्र का 21 या 22 मार्च को ही शुरू होता है। तो ये जो जनवरी, अच्छा इसको अलग बोलना यार, इसको अलग कर देता हूँ नहीं तो कंफ्यूज जाओगे। एक्चुअल में जो है ये जनवरी से शुरू होता है ग्रेगोरियन कैलेंडर, लेकिन ये शुरू होता है आपका चैत्र से। अब चैत्र का मतलब है मार्च का महीना, 21 या 22 मार्च का, और ये जनवरी से शुरू हो रहा है अंग्रेजी कैलेंडर, और हमारा शुरू हो रहा है चैत्र, जो कि अंग्रेजी के हिसाब से मार्च है। तो कंफ्यूज मत होना, कहने का मतलब ये है कि हमारा जो चैत्र है वो वहां का मार्च है, अंग्रेजों का मार्च है, और हमारा चैत्र से शुरू हो रहा है। तो अगर आप शक संवत से स्टार्ट करते हो अपने आ, मतलब कि 12 महीने का जो ईयर है उसको स्टार्ट करते हो, तो आपको जनवरी में नहीं जाना है, बल्कि मार्च से शुरू करना पड़ेगा, क्योंकि यही जो है आपका चैत्र महीना है। और मार्च में भी कौन सा, या तो 21 को या 22 मार्च को आपका पहला दिन होगा चैत्र का। चलो आर्टिकल की बात करें तो आर्टिकल में जो है यहाँ पे ध्यान रखना है कुछ आर्टिकल को नागरिकता को लेकर। आपसे बोल सकता है कि बताइए कि भारतीय संविधान में नागरिकता कौन से आर्टिकल से कौन से आर्टिकल तक है। तो एक्चुअल में जो है यहाँ पर जो हमारा फंडामेंटल राइट्स वगैरह है, ये सब चीजें जो है हमको ध्यान देना है। लेकिन आर्टिकल 5 से लेकर आर्टिकल 11 तक, अनुच्छेद 5 से लेकर अनुच्छेद 11 तक किसके बारे में बात करता है, नागरिकता को लेकर के बात करता है। भारत में किस किस आधार पर नागरिकता दिया जाता है, और right to parliament to make citizen act, ये सब चीजें जो है इसमें आता है। तो हमारे यहाँ का जो नागरिकता है, भारत की जो नागरिकता है, वो अलग-अलग सिचुएशन पे डिपेंडेंट है या अलग-अलग तरीके से दिया जाता है। एक तो जन्म के आधार पर यहाँ नागरिकता मिलता है, या फिर वंश के आधार पर आपको नागरिकता मिल सकता है, या फिर पंजीकृत करके नागरिकता मिल सकता है रजिस्ट्रेशन करने के बाद में, पंजीकरण के द्वारा। इसके अलावा जो है देशीकरण के द्वारा भी जो है नागरिकता मिल सकता है। देशीकरण का मतलब ये है किसी देश को, किसी क्षेत्र को भारत ने जीत लिया है समझो, तो वो क्षेत्र क्या हो जाएगा, वहां को नेशनलाइजेशन किया जाएगा, उसी को देशीकरण कहते हैं, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे क्षेत्र था जो पहले भारत का हिस्सा नहीं था, जैसे गोवा बहुत बाद में आया है ना, सिक्किम वगैरह, नॉर्थ ईस्ट का जो सिक्किम वगैरह है, ये सब बाद में आया था। तो इसी को देशीकरण कहा जाता है। जिस क्षेत्रों को भारत का अधिकार मिलता गया उसमें नेशनलाइजेशन किया गया और वहां के लोगों को नागरिकता दिया गया। इसके अलावा भूमि अधिग्रहण भी इसी कैटेगरी का ही एक वो है, भूमि अधिग्रहण।
किसी क्षेत्र को, किसी भूमि को अधिकृत करना राज्य देश के द्वारा, तो वहाँ के जो भी लोग रहेंगे वो लैंड इक्वेशन के थ्रू जो है वहाँ के लोगों को नागरिकता मिल जाएगी। तो ये पाँच आधारों पर जो है भारत में नागरिकता दी जाती है और ये सारे सारे आधार जो है अनुच्छेद नंबर पाँच से लेकर के अनुच्छेद ग्यारह के बीच में मेंशन किया गया है। अब डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है, हर आर्टिकल को यहाँ पे हम डिस्कस नहीं कर सकते, लेकिन बेसिक चीज आपको समझना है कि पाँच आधारों पे जो है भारत में नागरिकता प्रदान की जाती है। कौन कौन से आधार है याद रख लेना, जन्म, वंश, पंजीकरण, देशीकरण और भूमि अधिकरण। फंडामेंटल राइट्स की अगर हम बात करें तो भारत में जो मौलिक अधिकार है वो कौन से लेकर के कौन से अनुच्छेद तक दिया गया है, ये भी क्वेश्चन पूछता है। तो आपको याद रखना है कि भारत का जो संविधान में मौलिक अधिकार की बात की गई है वो है आर्टिकल नंबर 12 से लेकर के 35 के बीच में मेंशन किया गया है। 12 से 35 अनुच्छेद, ये सारे अनुच्छेद आपके मूल अधिकार से संबंधित है। ठीक है, अब इसमें कुछ चीजें हैं जो मैं आपको बता दे रहा हूं। ज्यादातर क्वेश्चन जो है आपका पंजीकरण या रजिस्ट्रेशन के थ्रू होता है। जैसे कि अभी आप लोगों ने एनसीआर वगैरह के बारे में सुना होगा, मतलब कि नेशनल सिटीजनशिप जो दिया जाता है, तो मान लो किसी देश में हिंदू लोग हैं, जैसे पाकिस्तान में हिंदू है, वो यहाँ आते हैं तो उनको एक रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा यहाँ पे, तो उसको बोला जाता है पंजीकरण, रजिस्ट्रेशन के थ्रू जो है यहाँ पे होगा। दूसरा ये है कि मान लो कि आ, कोई यहाँ के आ, किसी लड़की से शादी करता है तो उसको पंजीकृत करना पड़ेगा अगर यहाँ की नागरिकता चाहिए तो, तो उसको रजिस्ट्रेशन के थ्रू जो है नागरिकता दिया जाता है। ठीक है, और देसीकरण का मतलब बेसिकली ये है यार, जैसे इसका बेस्ट एग्जांपल है देसीकरण का, आ, कौन से एक सिंगर है यार जो बहुत वो थे पहले, अदनान सामी, मेरे ख्याल से नाम सुना होगा आप लोगों ने, भीगी भीगी रातों में मुझको भी लिफ्ट करा दो, ये सब सॉन्ग उन्होंने गाए हैं। तो वो पाकिस्तान के नागरिक थे पहले, और उन्होंने जो है यहाँ पर नेशनलाइजेशन ग्रहण कर लिया, मतलब वो यहाँ के देसीकरण हो गए। तो देसीकरण करने का यही मतलब है बेसिकली, कोई इंसान अपनी देश की नागरिकता को छोड़ करके यहाँ की नागरिकता ले ले तो उसको देसीकरण कहा जाता है। तो ये एक तरीका है नागरिक होने का भारत में, है ना। और भूमि अधिग्रहण का मतलब यहाँ पे ये है कि किसी क्षेत्र को भारत ने जीत लिया है तो वो पूरा भूमि भारत के अधीन हो गया। अब भूमि में रहने वाले जो लोग हैं वो भी भारत के हो गए, तो अब उनको जो है नागरिकता दी जाएगी, तो उसको भूमि अधिग्रहण नागरिकता कहा जाता है। तो ये पाँच तरीका है। जन्म और वंश तो समझते ही हो, जन्म है मतलब जो भी यहाँ जन्म है वो सब यहाँ के नागरिक है, वंश मतलब जिसके पूर्वज यहाँ रहते हैं वो सब यहाँ के नागरिक है। तो ये बेसिक चीज है, जो सबसे ज्यादा नागरिकता यहाँ मिलती है वो जन्म और वंश के आधार पे ही मिलता है। चलो हाँ, ये भी इंटरेस्टिंग फैक्ट है यार, सबसे ज्यादा नागरिकता किसके आधार पे, तो जन्म और वंश के आधार पे ही सबसे ज्यादा नागरिकता यहाँ मिलती है। और आज के केस में देखें तो जन्म के आधार पर सबसे ज्यादा नागरिकता है, इतने सारे लोग जन्म हो रहे हैं यहाँ पे, तो सबसे ज्यादा जो है जन्म के आधार पे ही होता है।
चलो नेक्स्ट है यहाँ पे फंडामेंटल राइट्स की बात करें 12 से 35 अनुच्छेद। तो 12 से 35 अनुच्छेद जो है यहाँ पर अक्षय कुमार, हाँ यार उनका उनका केस है, उनके केस में दो चीजें लागू है, एक तो रजिस्ट्रेशन और दूसरा नेशनलाइजेशन। चलो फंडामेंटल राइट्स की अगर हम बात करें तो 12 से 35 अनुच्छेद जो है आपके मूल अधिकार से संबंधित है, जिसको हम मौलिक अधिकार कहते हैं। और ये जो अधिकार से रिलेटेड अनुच्छेद है इसको आपको ध्यान रखना ही चाहिए। एक नागरिक होने के तौर पे भी ये सारे अधिकार आपको पता होना चाहिए। हर इंडियन को अपने जो आ, बोलना चाहिए कि फंडामेंटल राइट्स है उसके बारे में इसको पता होना चाहिए कि उसके क्या फंडामेंटल राइट्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है डेफिनेशन बोला गया है बारहवां में, और इसके मेथड जो विधियाँ हैं फंडामेंटल राइट्स को प्राप्त करने की जो भी प्रोसेस है वो सब जो है आर्टिकल नंबर थर्टीन में मेंशन है। तो ये दोनों आर्टिकल उतने यूजफुल नहीं है हमारे एग्जाम के हिसाब से देखा जाए तो, हालाँकि डेफिनेशन वगैरह मेथड्स वगैरह आपको पता होना चाहिए, लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो पहला आर्टिकल है यहाँ पे वो आर्टिकल नंबर चौदह है, ठीक है। तो इसको बोला जाता है आर्टिकल नंबर चौदह से अट्ठारह के बीच में जो आर्टिकल है इसको बोला जाता है समानता का अधिकार, ठीक है। समानता का अधिकार कहाँ से कहाँ, आर्टिकल नंबर चौदह से लेकर के अट्ठारह तक जो है आपका समानता का अधिकार है। इसमें हर आर्टिकल अपने आप में कुछ बातें कहती है। जैसे पहला आर्टिकल बोलता है विधि के समक्ष। अब विधि के समक्ष का मतलब क्या है? कानून के सामने हर आदमी इक्वल है, समान है, बराबर है। कानून किसी को भी अलग नहीं करता, चाहे वो जन्म हो, वंश हो, जात हो, लिंग हो, धर्म हो, किसी आधार पर भी जो है आपको विधि के सामने, कानून के सामने आप बराबर हो, कोई भी अलग नहीं है, कोई बड़ा नहीं है, कोई छोटा नहीं है। ये अधिकार देता है विधि के समक्ष आर्टिकल नंबर चौदह। तो आर्टिकल नंबर चौदह आपको ये अधिकार देता है कि आप कानून के सामने सब इक्वल हो, किसी में छोटा बड़ा वाली प्रॉब्लम नहीं है। आर्टिकल नंबर जो पंद्रह है वो स्पेशली बोलता है आपको डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाएगा, भेद नहीं किया जाएगा आपके ऊपर। तो विधि के बाद में है विभेद। अब विभेद का मतलब यह है कि आप जाति के आधार पर, लिंग के आधार पर, जगह के आधार पर, जन्म के आधार पर, वंश के आधार पर, धर्म के आधार पर किसी भी तरह से लोगों के बीच में डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, भेदभाव नहीं होना चाहिए, अलग नहीं होना चाहिए। हर किसी को बराबरी का अधिकार है। ये किसके आ, किसी को भी बराबरी का या बोलना चाहिए कि किसी के बीच में भी किसी को लोगों को कास्ट, बर्थ, सेक्स, प्लेस इस तरह के आधार पे आपको डिस्क्रिमिनेट नहीं करना है, ठीक है, छुआछूत नहीं मानना है, ये चीज बोला गया है आर्टिकल नंबर 15। इस पे बड़ा अच्छा एक मूवी बना था आर्टिकल 15 करके, आयुष्मान खुराना उसमें थे, तो ये मूवी अभी अभी आई थी, अब मुझे याद नहीं है ईयर कौन सा है, लेकिन आर्टिकल 15 ये मूवी आई थी आयुष्मान खुराना की, तो वो इसी पे बेस्ड है, इसी आर्टिकल पे, मतलब कि राइट टू इक्वालिटी का आर्टिकल नंबर 15 पे। इसके अलावा जो है सोलवा नंबर का जो आर्टिकल है वो हमें अधिकार देता है इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी, मतलब कि अवसर का अधिकार देता है ये, ठीक है। वो किसी भी जात का हो, वो किसी भी धर्म का हो, किसी भी लिंग का हो, औरत हो, पुरुष हो, आ, किसी भी जगह को बिलोंग करता हो, चाहे वो साउथ का हो, चाहे नॉर्थ का हो, चाहे मध्य भारत का हो, चाहे नॉर्थ ईस्ट का हो, वो किसी भी जगह का हो, हर जगह में जो है उसको अवसर मिलेगा काम करने का। तो ये इक्वलिटी के आधार पे है, मतलब समान अवसर उसको मिलना चाहिए, ठीक है। लेकिन यार अपने आप में ना ये बहुत बड़ा कंट्रोवर्शियल आर्टिकल है, क्योंकि इक्वलिटी ऑफ अपॉर्चुनिटीज को उतना स-, अब देखा जाए तो पूरे जितने भी आर्टिकल है राइट टू इक्वलिटी में, ये अपने आप में बहुत सारे इसमें क्रिटिसिज्म होता है। खैर उस पर डिस्कस करना कोई मतलब भी नहीं है, हमें फिलहाल सिर्फ आर्टिकल को समझना है क्या है इस पे। आर्टिकल नंबर 17 है, वो है अस्पृश्यता के बारे में, मतलब छुआछूत जिसको हम बोलते हैं। तो ये जो अस्पृश्यता है ये बंद होना चाहिए, अबोलिशन बोला है मतलब कि बैन है ये, मतलब अब छुआछूत नहीं मानना है, अछूत वाली जो बात है पहले जो होता था वो नहीं होना है, ये बात कही गई है आर्टिकल नंबर 17 में, ठीक है। और लास्ट है अबोलिशन, एबोलिशन ऑफ टाइटल्स, जो उपाधि है उसका अंत किया गया है। मतलब आज के डेट में कोई राजा नहीं है, कोई प्रजा नहीं है, कोई सर नहीं है। जैसे पहले होता था ना सर, सर जो टाइटल लगाते थे लोग अपने नाम के आगे में, और कई लोग जो है राजा लगाते थे अपने नाम के आगे में, है ना। तो इस तरह के जो टाइटल्स वगैरह है उसको अंत कर दिया गया है। कितना अजीब बात है कि आज भी जो लोग पुराने टाइम के राजा थे उनके वंशजों को आज भी लोग राजा ही मानते हैं, उनको राजा जी करके ही पुकारते हैं, आज भी लोग उनके पांव छूते हैं, और पता नहीं ये कि, किस आधार पे है, लेकिन जो पहले के राजा थे उनके बच्चों को आज भी राजा की तरह ट्रीट किया जाता है, जो कि गलत है। ये आर्टिकल इसी चीज को खत्म करता है कि अब कोई राजा नहीं है, कोई प्रजा नहीं है, सब बराबर है अब, है ना। चलो, तो ये आर्टिकल नंबर 14 से आर्टिकल नंबर 18 की बातें हैं, ये सब समानता के अधिकार के अंतर्गत आता है। दूसरा है यहाँ पे राइट टू फ्रीडम, इसको बोला जाता है स्वतंत्रता का अधिकार।
तो स्वतंत्रता का अधिकार देता है आर्टिकल नंबर 19 से आर्टिकल नंबर 22 तक। अब इसमें जो है आर्टिकल नंबर 19 बोलता है अभिव्यक्ति की आजादी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और पिछले कुछ सालों में ये जो आजादी की बात है जिसमें अभिव्यक्ति की आजादी, जिसको राइट टू फ्रीडम बोलते हैं, ये बहुत आजकल न्यूज वगैरह में रहता है। बार बार जो है right to freedom of speech and right to freedom of expression, ये दो अधिकार जो है बहुत आजकल डिमांड में भी है, लोगों के न्यूज में भी है और कहीं ना कहीं ये आर्टिकल जो है बार बार जो है इस चीज को लेकर के लोगों के बीच में एक कॉन्फ्लिक्ट रहता ही है। तो आर्टिकल नंबर 19 आपको देता है अभिव्यक्त करने का अधिकार, आपको बोलने का अधिकार देता है, एक्सप्रेस करने का अधिकार देता है। आर्टिकल नंबर 20 है जो कि दोष सिद्धि के बारे में बोलता है कि बिना दोष के सिद्ध हुए आप किसी इंसान को भी जो है किसी भी चीज के लिए आप उसको एक तरह से क्रिमिनलाइज्ड नहीं कर सकते। किसी को अगर किसी पे कोई आरोप लगा है तो जब तक उसकी शुद्धि नहीं हो सकती, सिद्ध नहीं हो जाता कि वो आरोप सही है, तब तक आप उसको क्रिमिनल नहीं बोल सकते। ये अधिकार देता है कन्विक्शन का। इसके अलावा जो है आर्टिकल नंबर 21 बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसके बारे में कल एक एमसीक्यू में एक क्वेश्चन आया था, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार। आर्टिकल नंबर 21 ये कहता है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, ठीक है, मतलब कि आपके जान की स्वतंत्रता के बारे में बात करती है, आपके शरीर के स्वतंत्रता के बारे में बात करती है। मतलब आप किसी के गुलाम नहीं हो, ना ना प्राण से ना देह से, आप किसी भी तरह से आप किसी के गुलाम नहीं हो, आप स्वतंत्र व्यक्ति हो अगर भारत में रहते हो तो। यहाँ पर एक आर्टिकल में जोड़ा गया है आर्टिकल नंबर 21 का या फिर आर्टिकल नंबर 21 ए। ये एक्चुअली आपको देता है राइट टू एजुकेशन का अधिकार, शिक्षा का अधिकार देता है। हर छह साल से लेकर के चौदह साल के बच्चे को एक विशेष शिक्षा का अधिक, विशेष शिक्षा नहीं बोलना चाहिए, स्वतंत्र शिक्षा या फिर बोलना चाहिए मुफ्त शिक्षा का अधिकार देता है। तो यही है आपका शिक्षा का अधिकार। तो पिछले दिनों किसी एग्जाम में ये पूछा था कि शिक्षा का अधिकार किस तरह के मौलिक अधिकार के अंतर्गत आता है, तो ये कैसा मौलिक अधिकार है? स्वतंत्रता का अधिकार का अंदर में है ये, तो ये स्वतंत्रता का अधिकार के ही अंदर में आता है शिक्षा का अधिकार। आप स्वतंत्र हो इस मामले में कि आपको शिक्षा मिलना ही चाहिए अगर आप 6 से 14 साल के बच्चे हैं तो। इसके अलावा आर्टिकल नंबर 22 कहता है हैबियस कार्पस की बात करता है, मतलब कि ये है आपका गिरफ्तारी की बात यहाँ पे हो रही है। मतलब कि जैसे कि बंदी प्रत्यक्षीकरण भी कहते हैं इसको हिंदी में।
बंदी प्रत्यक्षीकरण क्या है? इंसान अगर किसी के ऊपर कुछ आरोप लगा है, पुलिस ने उसको गिरफ्तार कर लिया है, तो 24 घंटे के अंदर उस आरोपी को कोर्ट के सामने प्रस्तुत करना जरूरी है, ठीक है। तो यही है प्रत्यक्षीकरण, मतलब कि जो भी बंदी बनाया गया है उसको प्रत्यक्ष रूप से कोर्ट के सामने ले जाओ और उसने जो किया है वो किया है, वो सही है नहीं है, उस पे जो आरोप लगाया गया है वो करेक्ट है नहीं है, इस चीज का फैसला कोर्ट करेगी ना कि पुलिस करेगी। तो ये जो है कानून को कहीं ना कहीं जो है एक तरह से बोलना चाहिए कि उनके पावर को कंट्रोल करती है। अदरवाइज पुलिस ये डिसाइड कर लेगा कि कौन दोषी है कौन निर्दोष है, तो फिर दिक्कत होगी। इसीलिए कानून को एक तरह से लिमिटेड किया गया है। तो जो भी बंदी है उसको प्रत्यक्ष रूप से कोर्ट के सामने 24 घंटे के अंदर में जो है आ, उसको आ, पेश करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये है आर्टिकल नंबर 22। तो 19 से लेकर 22 तक है आपका स्वतंत्रता का अधिकार। नेक्स्ट है आपका राइट टू अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, जिसको हमने कल ही एक क्वेश्चन में देखा था, शोषण के विरुद्ध अधिकार। तो आर्टिकल नंबर 23 और 24 ये दो चीजें हैं जो शोषण के विरुद्ध अधिकार देता है, राइट टू अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन। तो 23 नंबर जो आर्टिकल है वो बोलता है कि आपको मानव व्यवहार नहीं आ, मतलब कि मानव का व्यापार नहीं करना है, इंसानों का व्यापार नहीं होना चाहिए। अब मानव का व्यापार क्या है? जनरली आप लोग देखोगे ह्यूमन ट्रैफिकिंग होता है या फोर्स्ड लेबर का जो केस है वो आता है, मतलब बलात् श्रम इसको बोलते हैं, या बलपूर्वक जो है लोगों का व्यापार करना, लोगों को बेचना, खास करके लड़कियों के साथ ये चीजें होती हैं। तो ये जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग है या मानव व्यापार है वो यहाँ पे प्रोविडेट किया गया है, यहाँ पे निषेध किया गया है इसको। दूसरा है prohibition of the employment of children in factories, जो बाल मजदूरी है उसको रोकने का काम करता है ये जो आर्टिकल है ये, ठीक है। उनको फैक्ट्रीज में काम करने के लिए लग कोई भी उसको मजबूर नहीं कर सकता या उसको फोर्स नहीं किया जा सकता। तो बच्चों की मजदूरी को रोकने का काम करता है आर्टिकल नंबर 24। आर्टिकल नंबर 25 से लेकर के 28 तक, अनुच्छेद 25 से 28 तक आपको स्वतंत्रता देता है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। तो 25 से 28 के बीच का जो अनुच्छेद है वो देता है आपको धर्म की स्वतंत्रता, right to freedom of religion. तो इसमें आर्टिकल नंबर 25 बोलता है आ, किसी भी धर्म को मान, किसी भी धर्म को माना जा सकता है, कोई भी इंसान किसी भी धर्म को मान सकता है, ठीक है, किसी भी धर्म को मानना। मैं आसान भाषा में लिख रहा हूं यार, इसको कॉन्स्टिट्यूशन में दुनिया भर की चीजें लिखी गई हैं, लेकिन मैं जो है इसको थोड़ा सा आप लोग को वो कर रहा हूं।
दूसरा है यहाँ पे freedom to manage religious affair. अब यहाँ पर जो है आप किसी भी तरह के धार्मिक गतिविधि में शामिल हो सकते हो। अब धार्मिक गतिविधियाँ क्या हो सकती है, जैसे कि अगर आपको कहीं पर भजन में जाना है, कीर्तन में जाना है, किसी भी जगह में नमाज पढ़ने जाना है, ठीक है, किसी भी जगह में जो सिख समुदाय में जो वो होता है उसमें जाना है, या क्रिश्चियन लोग के जो ईसाई वाला जो होता है तो उसमें आप जा सकते हो। तो ये आपके ऊपर है कि आप किसी भी तरह के धार्मिक गतिविधि में रिलीजियस जो भी अफेयर्स हो रहा है उसके लिए आप स्वतंत्र हो कि आप किसमें पार्टिसिपेट करना है, किसमें नहीं पार्टिसिपेट करना है। आपको कोई भी इंसान मजबूर नहीं कर सकता कि आपको इस धर्म के इस गतिविधि में शामिल होना है, नहीं होना है या होना है। ये टोटली डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप कौन सी गतिविधि में शामिल होना चाहते हो, ठीक है। दूसरा यहाँ पे है धर्म विशेष पर टैक्स को बैन करना, ठीक है, मतलब कि सत्ताईसवां नंबर है ये, freedom to pay of taxes for promotion of any particular religion, ठीक है। तो धर्म विशेष पर टैक्स लगाना या आरोपण करना। आप पहले क्या होता था, आप लोगों ने सुना होगा अकबर के टाइम में जजिया कर होता था, ठीक है, जकात कर होता था। तो ये दो ऐसे कर थे जो धर्म धर्म पे डिपेंडेंट होते थे। क्या होता क्या था, औरंगजेब ने हालाँकि इसको वापस लाया था और उसने जो है अकबर ने इसको बंद किया था। एक्चुअली क्या है, जैसे कि कोई मुस्लिम राजा है तो वो क्या करता था, हिंदुओं पर एक टैक्स लगा देता था जो धार्मिक बेस्ड होता था कि हिंदुओं को ये टैक्स देना है, है ना। अब जो है वर्तमान संविधान बोलता है कि किसी भी धर्म विशेष पर आप कोई अलग से टैक्स नहीं लगा सकते हो। जो भी टैक्स लगेगा वो हर धर्म के ऊपर इक्वली जो है वो देना पड़ेगा, उनके लिए आरोपित होगा वो, ठीक है। तो किसी भी धर्म, स्पेशल किसी धर्म पर आप अलग से टैक्स नहीं लगा सकते। लास्ट है यहाँ पे धार्मिक शिक्षा, शिक्षा का स्वतंत्रता, धार्मिक शिक्षा का स्वतंत्रता क्या बोल रहा है, freedom to attain religious education in educational institution. अब मान लो कि कोई किसी भी एक ऐसा स्कूल है जहाँ पर हिंदू धर्म के मंत्रों का उच्चारण किया जा रहा है ना, अगर कोई मुस्लिम बच्चा वहाँ पढ़ता है तो बिल्कुल स्वतंत्र है कि वो उस गतिविधि में शामिल ना हो, वो उसके ऊपर है। अगर वो चाहता है कि मंत्रों का उच्चारण नहीं करना है तो बिल्कुल फ्री है इस मामले में, है ना। अगर वो किसी रिलीजियस मंत्र है तो, अगर वो नेशनल मंत्र है या नेशनल चीजों से रिलेटेड है तो ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन अगर वो किसी धर्म विशेष को लेकर के किसी तरह से ऐसा गतिविधि है तो उसमें किसी दूसरे धर्म के बच्चे को आप जबरदस्ती इन्वॉल्व नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये अधिकार देता है आर्टिकल नंबर 28। ये सारे आर्टिकल्स अपने आप में भी विवाद में रहते हैं कभी ना कभी, लेकिन ये बहुत हेल्प भी करते हैं बहुत सारे विवादों से बचने के लिए, बहुत सारे लोगों को ये सहायता देती है।
है ना। अगर ये सारे अधिकार ना हो तो दुनिया, भारत स्पेशली अगर देखा जाए तो, तो और मुश्किल हो जाएगा बहुत सारे लोगों को रहने के लिए। तो बहुत सारी चीजें हैं जो हेल्प करती है आम लोगों को इस आ, कानून के हिसाब से देखा जाए। कानून नहीं बोलना चाहिए, संवैधानिक स्वतंत्रता, संवैधानिक अधिकार बोलते हैं इसको, ठीक है। चलो लास्ट है यहाँ पे दो हमारा स्वतंत्रता का अधिकार, दो हमारे अधिकार बच गए हैं मौलिक अधिकार में। एक है कल्चरल एजुकेशन राइट जिसको हम बोलते हैं। तो ये जो कल्चरल एजुकेशनल राइट है इसको बोला जाता है संस्कृति एवं शिक्षा का अधिकार। ये क्या है, आर्टिकल नंबर उनतीस और आर्टिकल नंबर थर्टी, अनुच्छेद उनतीस और तीस जो है आपको देता है संस्कृति एवं शिक्षा का अधिकार। उनतीस बोलता है अल्पसंख्यक की जो भाषा है, अल्पसंख्यकों की जो भाषा है और उनकी संस्कृति का अधिकार है उनको, या उन उनकी संस्कृति के प्रोटेक्शन का अधिकार है उनको। तो इसमें बात करता है अल्पसंख्यकों की भाषा और संस्कृति की रक्षा। और दूसरा यहाँ पे बोलता है शिक्षण संस्थान की स्थापना। तो इसमें दो चीजों को समझने की कोशिश करो। अल्पसंख्यकों की जो भी भाषा है, माइनॉरिटीज की इसमें बात किया जा रहा है, या उनका जो भी कल्चर है उसको प्रोटेक्ट करना जो है ये अधिकार देता है आर्टिकल नंबर 29 में। और आर्टिकल नंबर 30 बोलता है right to minority minorities to establish and administration administrator educational institution. जो भी माइनॉरिटीज होंगे, जो भी अल्पसंख्यक होंगे, वो अपने धर्म के हिसाब से भी जो है एक शिक्षण संस्थान की स्थापना कर सकते हैं वो, और उसका प्रशासन टोटली उनके ऊपर डिपेंडेंट है, उनको ये अधिकार है कि वो शिक्षण संस्थान का स्थापना किया जा सकता है। लेकिन यहाँ पे एक चीज खास तौर पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि मान लो उस शिक्षण संस्थान में जो है अगर ये एक ऐसा एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेशन काम कर रहा है, प्रशासन काम कर रहा है जो ये ओपन है ये, और ओपन का मतलब क्या है, मान लो कि एक धर्म ने अपने हिसाब का एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन खोला, लेकिन उसमें जो एडमिशन लेने वाले लोग हैं उनके लिए ओपन कर दिया। ओपन कर दिया मतलब उनके एडमिनिस्ट्रेटर में लिखा है, एडमिनिस्ट्रेशन में लिखा है कि यहाँ हर धर्म के बच्चे आके पढ़ सकते हैं, ऐसा लिखा है। तो दूसरे धर्म के बच्चों के ऊपर ये फोर्स नहीं लगाया जा सकता कि वो हर उस चीज को फॉलो करे जो उनके धर्म विशेष पे आ, फॉलो किया जाता है उनके हिसाब से। तो ये दो चीजें हैं अपने आप में, ये दोनों चीजों को आपको समझना है। शिक्षण संस्थान तो खोला जा सकता है, हर धर्म के लोग अपने हिसाब से खोल सकते हैं, लेकिन किसी दूसरे धर्म के बच्चों को वहां पर किसी भी तरीके से फोर्स नहीं किया जा सकता उस चीज को फॉलो करने के लिए। लास्ट है यहाँ पे राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, जिसको आर्टिकल नंबर 32 में रखा गया है, और ये जो आर्टिकल नंबर 32 है जिसको हम संवैधानिक उपचारों का अधिकार बोलते हैं।
इसी अधिकार को जो है बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने जो है इसको क्या बोला था, संविधान की आत्मा कहा है आर्टिकल नंबर 32 को, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज को, ठीक है। इसके अलावा देखोगे आप तो आर्टिकल नंबर 29, 30 है और 32 है, इस बीच में आर्टिकल नंबर 31 गायब है। ये भी पहले क्या था, ये था article number 31 right to property का अधिकार था ये, ठीक है। इसको अब डिमोलिश कर दिया गया है या एबोलिश कर दिया गया है, इसको हटा दिया गया है, तो अब वर्तमान में ये आर्टिकल हमारे मौलिक अधिकार के अंतर्गत नहीं आता। इससे रिलेटेड भी हम लोगों ने पहले एक क्वेश्चन किया था, है ना। तो राइट टू प्रॉपर्टी अब जो है हमारे संवैधानिक अधिकार में नहीं आता, ये हमारे आ, बोलना चाहिए कि ये हमारे मौलिक अधिकार के अंतर्गत नहीं आता। राइट टू प्रॉपर्टी को अब हटा दिया गया है चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 में। चलो, तो ये हो गया आज की क्लास। इसमें हम लोगों ने जितने भी मौलिक अधिकार वगैरह है वो सब चीजों को हमने देख लिया। यहीं पे आप लोग को कॉन्सेंट्रेट करने की जरूरत थी। ये आर्टिकल से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन अलग-अलग एग्जाम में पूछता है, नहीं भी पूछे तब भी आपको ये पता होना चाहिए। इन फ्यूचर किसी एग्जाम में आप अटेंड करोगे तो वहां ये जरूर आपके काम आने वाला है और हमारे एग्जाम में तो काम आने ही वाला है। एक और क्लास करेंगे थोड़ी देर के गैप के बाद में, पंद्रह बीस मिनट के बाद में, जिसमें हम लोग इसके आगे की चीजों को हम लोग थोड़ा सा डिस्कस कर लेंगे। वो थोड़ा सा फास्ट हो जाएगा, ज्यादा देर उसमें नहीं लगेगा। मेन जो टाइम देना था वो ये अधिकार वाला ही सेक्शन था। अच्छा, एक बार रिवाइज करना है, चलो थोड़ा सा हम देख लेते हैं इसको वापस, क्या क्या चीजें यहाँ पे हम लोगों ने देखा। देखो, पहला जो हमारा अधिकार था, मूल रूप से जो पहला है हेडिंग है, इसको आपको खास तौर पे ध्यान देना है, ठीक है। ये है समानता का अधिकार। तो समानता का अधिकार में 14 से लेकर के 18 तक आया है, 14 से 18, ठीक है। दूसरा है स्वतंत्रता का अधिकार। पहला था समानता का अधिकार, दूसरा था यहाँ पे स्वतंत्रता का अधिकार। तो यहाँ पे आर्टिकल नंबर 19 से लेकर के 20 तक, 22 तक का है, ठीक है, जिसमें अभिव्यक्ति, दोष, प्राण और शिक्षा की बात करता है, ठीक है। इसके अलावा बंदी प्रत्यक्षीकरण है। ये जो स्वतंत्रता का अधिकार है इसको बहुत इंपॉर्टेंट है, सेकंड नंबर का, इसको खास तौर पे याद रखना है। मैं इसको याद करने के लिए बोलता था वाह दोस्त प्राण देकर कैद कर लिया, ऐसा करके मैं इसको रट्टा मार लिया था, अपने हिसाब से मैंने इसको कर लिया था। इसका मतलब क्या है, वाह दोस्त का मतलब है, वाह मतलब वाक शुद्धि, वाक बोला जाता है ना, वाक मतलब बोलने का अधिकार। दोस्त मैंने बोला था दोष को लेकर के, प्राण देकर, प्राण और दैहिक, प्राण देकर, और एक है लास्ट का बंदी प्रत्यक्षीकरण, इसको बोला जाता है कैद कर लिया, मतलब बंदी बना लिया। तो मैंने इसको अपने हिसाब से किया था, ये जरूरी नहीं है कि आप अपने इसको ऐसे ही करो, आप चाहो तो इसको क्लियर कट याद रख सकते हो, लेकिन मैंने अपने हेल्प के लिए ऐसा बना लिया था, वाह दोस्त प्राण देकर कैद कर लिया, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट राइट है हमारे मौलिक अधिकार में, सेकेंड नंबर का अधिकार सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता है स्वतंत्रता का अधिकार, इसलिए मैंने इसको ऐसे करके याद कर लिया था। आर्टिकल नंबर तीसरा है हमारा राइट अगेंस्ट शोषण के विरुद्ध अधिकार, ठीक है, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, शोषण के विरुद्ध अधिकार। तो इसमें आता है आपका आर्टिकल नंबर 23, 24। आर्टिकल नंबर 4 है आपका धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, आर्टिकल नंबर 25 से 28 तक का, ठीक है। पांचवा है आपका संस्कृति का अधिकार, जो कि है 29 और 30। और लास्ट है आपका संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जिसमें एक ही आर्टिकल है, आर्टिकल नंबर 32। तो ये आपका छह टोटल अधिकार हो गए। क्या बोल रहे हो, एडॉप्ट वाला जो अलग अलग कंट्री का था, ये तो सब आपको मिल ही जाएगा यार, मैंने तो बता ही दिया है ना, ये आपको पीडीएफ में मिल जाएगा ये चीज, देख सकते हो। एकल नागरिकता ब्रिटेन से लिया गया है, मूल अधिकार अमेरिका से, जिसके बारे में अभी हमने बात की, प्रस्तावना ऑस्ट्रेलिया से लिया है, है ना। इसके अलावा जो है आयरलैंड से जो है हमारा नीति निर्देशक तत्व, तो साउथ अफ्रीका से संवैधानिक संशोधन, रसिया से लिया है मूल कर्तव्य। ये छह चीजें आपको होना चाहिए। बिल्कुल पढ़ना है यार, आप चाहो तो डिटेल में पढ़ सकते हो, लेकिन मैं जितना बता रहा हूं उतना ही पढ़ना है, ज्यादा पढ़ोगे टाइम वेस्ट होगा, उसका कोई मतलब नहीं है। समझ में आ रहा है ना, जितना मैंने बताया उतना ही पढ़ना है। आप अंदर का मैंने दे दिया है, आप चाहो तो देख लेना, अदरवाइज ये छह ही आपको पढ़ना है, यही आपसे पूछेगा अगर पूछा तो, अदरवाइज सब पढ़ते बैठोगे टाइम वेस्ट होगा, कोई मतलब का नहीं है, काम भी नहीं आएगा। मैं जितना आपको बता रहा हूँ ना उतना ही पढ़ना है, ज्यादा कुछ भी नहीं पढ़ना है। संविधान अपने आप में एक ग्रंथ है, इसको पढ़ने में कई साल लगता है, इसको समझने में कई साल लगता है, और इसको याद रखने में तो और हजारों साल भी लग सकता है आपको। लेकिन मैं जितना बता रहा हूँ उतना पढ़ लोगे, आपका काम चल जाएगा। आपके अभी के एग्जाम के लिए, आने वाले कुछ एग्जाम्स के लिए भी इसका काम चल जाएगा। बहुत ज्यादा डिटेल में पढ़ने की कोई जरूरत है नहीं इसको।
हाँ, जब टाइम मिले, नौकरी वोकरी मिल जाए, आराम से संविधान लाना, बैठ के पढ़ते रहना, बहुत जरूरी चीज है, हर इंसान को पढ़ना ही चाहिए, संविधान के बारे में नॉलेज होना ही चाहिए जीने के लिए, है ना। खैर अभी हम ये खत्म करते हैं।